नमस्कार दोस्तों, DAFFODIL coaching classes के यूट्यूब चैनल पर मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारा राजस्थान की जो बुक हमने प्रारंभ करके उसमें छः अध्याय में पढ़ा चुका हूं, आपने वो नहीं देखे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें आपको वो छः पार्ट है जो अब तक पढ़ाए गए हैं वो मिल जाएंगे, आप क्रम से उनको पढ़ सकते हैं। आज हम पाठ नंबर सात शुरू करेंगे जिस पाठ का नाम है जल संसाधन एवं संरक्षण। देखिए, जल की उपलब्धता के कारण पृथ्वी पर जीवन संभव है, यानी जल उपलब्ध है तो जीवन है। आपने सुना ही होगा, जल है जीवन है, जल है तो जीवन है, जल है तो कल है। जल का उपयोग पेयजल यानी पीने के पानी में, दैनिक कार्यों में, घरेलू दैनिक घरेलू कार्यों में, सिंचाई और उद्योगों में किया जाता है। जल के समस्त जो स्रोत है वही जल संसाधन कहलाते हैं। और राजस्थान के मुख्य जल स्रोतों में क्या आएंगी? झीलें आएंगी। देखो, राजस्थान के मुख्य जो जल स्रोत है उसमें झीलें आ जाती है, नदी आ जाती है, उन पर बने वो बांध है, नहरें हैं, तालाब, कुएं, नलकूप आदि हैं। आइए हम इस अध्याय में राजस्थान के जल संसाधनों एवं अपवाह तंत्र का विस्तार से अध्ययन करते हैं। सबसे पहले देखो, अपवाह तंत्र किसे कहते हैं। धरातलीय बनावट और भूगर्भिक संरचना के आधार पर किसी नदी तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा निर्मित जल प्रवाह की विशेष व्यवस्था को अपवाह तंत्र या प्रवाह प्रणाली कहते हैं। यानी एक जो नदी होती है उस नदी के साथ जो सहायक नदियां बहती है उनसे जो पूरा एक बनता है उसे कहते हैं अपवाह तंत्र या अपवाह प्रणाली। दो अप <coughs> सॉरी दो अपवाह क्षेत्रों के मध्य की उच्च भूमि जो वर्षा जल को विभिन्न दिशाओं में विभक्त करती है उसे जल विभाजक रेखा कहा जाता है। यानी जो अपवाह क्षेत्र होते हैं उनके मध्य की एक उच्च भूमि यानी ऊंची भूमि जो वर्षा के जल को विभिन्न दिशाओं में अलग अलग दिशाओं में विभक्त करती है उसे जल विभाजक रेखा कहा जाता है। जैसे राजस्थान में अरावली पर्वतमाला है, ये जल विभाजक रेखा है। ऐसी छोटी नदियां जो आगे चलकर किसी बड़ी नदी मिल जाती है उन्हें ही सहायक नदियां कहा जाता है। अब देखो, सबसे पहले देखा है राजस्थान का अपवाह तंत्र। आपको पता है राजस्थान का अपवाह तंत्र को तीन भागों में बांटकर पढ़ा जाता है। सबसे पहले आता है बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र। अरावली जो पर्वत है इससे पूर्वी भाग में बहने वाली जो नदियां बनास, काली सिंध, पार्वती आदि नदियां चंबल में प्रवाहित होकर यमुना नदी मिलती है और यमुना नदी गंगा नदी और अंत में गंगा नदी बंगाल की खाड़ी मिल जाती है। इस नदी तंत्र को कहते हैं बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र। अरावली पर्वत से पश्चिम भाग में बहकर अपना जल अरब सागर में ले जाने वाली नदियों में माही, लूणी, साबरमती, पश्चिमी बनास व इसकी सहायक नदियों का अरब सागर का अपवाह तंत्र कहते हैं। आंतरिक अपवाह तंत्र, ऐसी नदियां जो किसी समुद्र में पहुंचकर स्थल भाग में ही विलुप्त हो जाए या किसी झील में मिल जाए उसे आंतरिक या भूमिगत अपवाह तंत्र वाली प्रणाली कहते हैं।
जैसे राजस्थान में बहने वाली नदियों की हम बात करें तो घग्गर नदी है, बाणगंगा नदी है, कांतली है, साबी है, रूपारेल, मेंढा आदि क्या है, आंतरिक प्रवाह की नदियां हैं। तो ये तीन प्रवाह हमने आपको बता दिए। अब हम कुछ प्रमुख नदियां पढ़ेंगे। जैसे सबसे पहले दे रखी है चंबल नदी। चंबल नदी का उद्गम स्थल यानी इस नदी का उद्गम कहाँ से है? मध्य प्रदेश में विंध्याचल पर्वत है। राजस्थान की सबसे लंबी और एकमात्र वर्ष भर बहने वाली नदी, यानी राजस्थान की सबसे लंबी है और एकमात्र वर्ष भर बहने वाली नदी है। राजस्थान में यह नदी जो है चित्तौड़गढ़ जिला है, वहाँ के भैंसरोडगढ़ क्षेत्र से प्रवेश कर उसके बाद कोटा जाती है, कोटा से बूंदी, बूंदी से सवाई माधोपुर, फिर करौली और धौलपुर जिले में बहने के बाद यूपी में यमुना नदी मिल जाती है। इसकी सहायक नदियों की हम बात करें तो बनास, बेड़च, कोठारी, कालीसिंध, पार्वती आदि हैं। राजस्थान का औद्योगिक नगर कोटा इसी नदी के किनारे स्थित है। तो ये है पूरी चंबल की जानकारी। उसके बाद हम बात करें बनास नदी की। देखो बनास नदी निकलती है राजसमंद जो जिला है वहाँ एक खमनोर की पहाड़ी है, वहाँ से निकलती है और ये बहती है राजसमंद में, उसके बाद चित्तौड़गढ़, उसके बाद भीलवाड़ा, फिर टोंक और सवाई माधोपुर में जो रामेश्वर है उसके निकट जाकर चंबल नदी में मिल जाती है। ये जो बनास है वो क्या है, एक प्रकार की मौसमी नदी है दोस्तों। पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? बनास। पूर्णतः राजस्थान में, यानी चंबल पूर्णतः राजस्थान में नहीं बहती, पूर्ण राजस्थान चंबल देखो मध्य प्रदेश से निकल के आती है, राजस्थान बहकर फिर यूपी में भी जाती है, लेकिन जो बनास है ये राजस्थान से अंदर ही पूर्णतः बहती है, इसलिए इसे कहता है पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी। इसकी जो लंबाई है वो चार सौ अस्सी किलोमीटर है। टोंक, सवाई माधोपुर नगर और बनास नदी के ही किनारे स्थित है। इसकी सहायक नदियां पूछे तो मेनाल, कोठारी, बेड़च और खारी। और ये खुद किसकी सहायक नदी है? तो ये खुद चंबल की सहायक नदी है। अगली नदी की बात करें तो वो है लूणी। अजमेर जिले में गोविंदगढ़ के निकट सरस्वती और सागरमती दो धाराएं निकलती है। यानी ये मान लो कि ये गोविंदगढ़ है, ठीक है, यहाँ से एक सरस्वती और एक सागरमती, ये दो धाराएं जब मिल जाती है तो इसी धारा को इसको कहते हैं लूणी, ठीक है। इससे वो उद्गम होता है। ये बहती है अजमेर, अजमेर से नागौर जाती है, फिर वहाँ से पाली, फिर जोधपुर, बाड़मेर और जालौर में बहने के बाद ये कच्छ की खाड़ी में चली जाती है। बाड़मेर जिले तक तो इस नदी का जल होता है मीठा और बाद में हो जाता है खारा। इसमें सहायक नदियों की बात करें तो इसमें सहायक नदी है जोजड़ी, बांडी, जवाई, मीठी, खारी, साकड़ी, सागी, गोइया आदि। ये सब के सब लूणी की सहायक नदी है। अगली बात करें माही की, देखो मध्य प्रदेश में विंध्याचल पर्वत है, इस नदी का उद्गम स्थल है। ये नदी राजस्थान में बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ जिले में बहने के बाद खंबात की खाड़ी में गिरती है। यानी ये जो नदी है ये बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ में बहती है और खंबात की खाड़ी में चली जाती है। इसकी प्रमुख नदियों की बात करें तो सोम जाखम इसकी प्रमुख नदी है। इस पर एक जो त्रिवेणी संगम भी बनता है माही सोम जाखम का।
आपको इसमें लिखा नहीं है, माही सोम जाखम का एक त्रिवेणी संगम बनता है जो आपके डूंगरपुर में बनता है, ठीक है। माही सोम जाखम का डूंगरपुर का एक स्थान है बेणेश्वर, बेणेश्वर में ये संगम बनता है माही सोम जाखम का, ठीक है। फिर बात करें बाणगंगा की, इस नदी का उद्गम जयपुर जिले में अरावली की बैराठ पहाड़ियों से होता है। इस नदी का पानी भरतपुर में जो घाना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान है उसमें नम भूमि का निर्माण करता है। इसे अर्जुन की गंगा भी कहा जाता है, इसे रुंडित नदी भी कहा जाता है, ठीक है, इसे रुंडित नदी भी कहा जाता है। इसके बाद अगली नदी दे रखी है घग्गर। अंत्य प्रवाही नदी का उद्गम हिमाचल प्रदेश में हिमालय पर्वत की जो शिवालिक श्रेणी है उससे होता है। उत्तरी राजस्थान में यह नदी हनुमानगढ़ में प्रवेश कर गंगानगर में भूमिगत हो जाती है, यानी उत्तरी राजस्थान में यदि हनुमानगढ़ में प्रवेश करती है और फिर गंगानगर में भूमिगत हो जाती है। इसी नदी को प्राचीन जो सरस्वती नदी है उसका अवशेष वह सहायक नदियाँ माना जाता है। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं मैप पर, ये लूणी नदी है, ये आपके कांतली नदी, सांबर झील, खारी नदी, बनास नदी। आप बात करो ये है पश्चिमी बनास, सूकड़ी मांडी सागी, ये माही नदी है, ये काली सिंध नदी है, ये चंबल नदी है, ये बनास है, ये मोरेल है, चंबल नदी, बाणगंगा नदी, साहिबी नदी, ठीक है। इसके बाद हम बात करें तो राजस्थान की प्रमुख जो नदी घाटी परियोजनाएं हैं वो कल पढ़ाऊंगा, क्योंकि इस वीडियो को हम, इस पार्ट को हम एक दो तीन पार्टों में देखेंगे, सारा साथ में पढ़ाकर आपको मैं कल बताऊंगा, ठीक है। तो यह था आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट कर देना। चैनल पर पहली बार है या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन घंटी जरूर दबाएं। और धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।